नमस्कार हलचल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और आसपास की हलचल पर अम्रिस्टर के जंड्याला गुरु के अधीनाती गहरी मंडी के नज़ीक खेतों में मिली लाश सिर्वा मुपर मिले चोटो के निशान अम्रिस्टर के थाना मकबूल पुरा और CIA स्टाफ की पुलिस ने नौ गैंक्स्टर्स को किया काबू पिस्टॉले गोलियां एक जैमर किया बरामत अम्रिस्टर के जंड्याला गुरु के अधीनाते गहरी मंडी के पास खेतों में से सुबह एक लाश मिलने से इलाके में संसनी फैल गई जिसकी सूचना पुलिस को दे दी गई इस समंद में जानकारी देते हुए पुलिस जान्च अधिकारी ने बताया कि उन्हें सुबह सूचना मिली थी कि गहरी मंडी के नस्दीक जाडियों में एक लाश पड़ी हुई है जब उन्होंने मौके पर जाकर देखा तो मृतक के सिर और मुँपर चोटो के निशान थे जाँच के दुरान उसकी जेम में से उसका आधार कार्ड मिला जिस से पता चला कि मृतक व्यक्ति का नाम ओम प्रकाश है और वे अमरिस्तर के थाना भी डिविजन चौंक मन्ना का रहने वाला है उन्होंने कहा कि शव को कबजे में लेकर पोस्ट माटम है तो भिजवा दिया गया है पोस्ट माटम की रिपोर्ट आने के बाद ही बंती कारवाई की जाएगी अमरिस्तर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट अमरिस्तर पुलिस कमिशनर नौ निहाल सिंग के दिशा निर्देशों पर गलत तत्वों और गैंक्स्टरों के खिलाफ चलाई गई मोहिम के तहत अमरिस्तर पुलिस को उस समय बड़ी सफलता हासिल हुई जब जग्गु भगवान पुरिया गैंक के सदस्यों और शूटरों को काबू किया गया इस समध में जानकरी देते हुए एडी सीपी अभिमन्यू राना ने बताया कि थाना मकबूल पुरा और सी आई ए स्टाफ की पुलिस टीम को यह सफलता हासिल हुई है उन्होंने बताया कि गुप्त सूचना मिलने पर पुलिस पार्टी ने कोसी कला मतुरा उतर प्रदेश में रेड कर इस गैंग के में शूटर परम दलीप सिंग उर्फ पमा अभिशेक महाजन और सोनु गोस्वामी को हत्यारों सहीत काबू किया जबकि इनके 690 साथियों को कटरा जम्मू कश्मीर से भी काबू किया गया है आरोपियों के पास से दो पिस्तोले गोलियां और एक जैमर भी बरामत किया गया है फिलाल पुलिस ने सभी आरोपियों पर मामला दर्च कर आगे की पूछताच शुरू कर दी है जिससे और भी कई खुलासे होने की संभावना है अमरिसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट पूछगिस तो एगल कलीर होई कि टोटल पांच बंदे सीगे इना ने इस तो पहला एक मजिठा रोड़ तो बलैनो कार स्नैच किती सीगी अपने पुलिस मुलाजम को लो उसी कार नो वर्त दे हो है इना ने वारदा नो अजाम दिता इना देना आले एक सीगा परंदलीप सिंग उर्फ पमा एक हर्यानवी कोई अन्नोन शूटर सीगा जड़ा भारो आया सी ते इना ने वारदार परंद बटाले चले गए उथे बटाले तो फिर आप इना नो पना देना आले ते ना दी हेल्प करना आले एक अजीद कुमार उर्फ चोड़ा उन्नो ती पांज नो गिरफतार किता आठ जुलाई तो पहला इना ने एक वारदार नो फूस अंजाम द मुख्यमंत्री भगवन सिंग मान की और से प्रदेश को अपराद मुक्त बनाने के संकल्प के अंतरगत हुश्यारपुर पुलिस की विशेश टीम ने जिला हुश्यारपुर में पेट्रोल पंप लूटने वफिरोती मांगने वाले लुटेरा गिरों के तीन सदस्यों को हत्य दारों वा कार सहेत काबू करने में सफलत हासिल की है संबन्द में जानकरी देते हुए डी आई जी जालंधर रेंज स्वपन शर्मा और एससपी होश्यारपुर सरताज सिंग चहल ने प्रेस वारता को संबोधित करते हुए कहा कि पकड़े गया रोपियों की पहचान पकड़े गया रोपियों के पास से 7.65 mm की तीन पिस्तॉल 19 जिंदारोंद वकाले रंकी स्कॉर्पियो कार भी बरामत हुए है पकड़े गया रोपियों पर पहले भी लूट पाट के मामले दर्ज है पुलिस ने इन सभी रोपियों को मुटभेड के दोरान ग्रिफतार किया है फिलहाल सभी अरोपियों पर मामला दर्ज कर आगे की पूछताच शुरू कर दी गई है जिसे और भी खुलास से होने की संभावना है हुश्यारपुर से हल्चल के लिए अंकुष गोयल की रिपोर्ट जो कल दे इंसिडेंट होया है जिते ए तिन अक्यूज गिरफतार की ते गए ने उस दे विच एही सामने आया है का के ना ने वारदाता नो अंजाम देता सी गा जेडि तुसी कल कर रहे हूं ते हुन असी एदे विच अगे तफ्तीश करके ते देखांगे के इस दे विच की मोडस ऑपरेंडाइस ही की इना दे पिच्छे दा मनतव सी ते अगे हो रहे ना कौन-कौन असोसियेटेड हो सकता है यह कोई गल सामने नहीं है जेडा इना दे नाल एक हैंडलर है उदे बारे यह सिका उन दस चुकिया है कि वो बल्विंदर और बिंदर है जो अबरॉड सब्सक्राइब के नजदीक कुछ नौजवनों पर गोलियां चलाने वाले आरोपियों को ग्रिफतार करने में सफलता हसल की है इस समंद में जानकरी देते हुए एडीस टीपी प्रभजोत सिंग विर्क ने बताया कि मृत्त की युवक्य पिता के ब्यानों के आधार पर माम सब्सक्राइब को गठित कर कानपूर नगर यूपी में भिज़ा गया जहां कानपूर यूपी पुलिस के साथ संयूक्त ऑपरेशन के दौरान इस मामले में वांशेत आरोपी कमल कुमार सागर और लवपरीत को ग्रिफतार कर लिया गया जिनके पास एक आई-20 कार भी बरा चलाई थी जिस कारण साहिल गायल हो गया था और उपचार के दुरान उसकी मौत हो गई थी उन्हें बताया कि फिलहाल सभी आरोपियों पर मामला दर्ज कर उन्हें माननी अदालत में पेश कर रिमांड पर लिया जाएगा ताकि इनसे आगे की पूचताच की जा सके अम्रि कि अदिन थी छेटाई इनू पी एस रंजीत आविन्यो अनिशली ये मुकदमा जड़ा 307 बेच जड़ा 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 कीता गया से गाउंगा बट अनफ़ुनेट साहिल जड़ी जड़ी सिगी डी सिगी कोली लकन करके 33 जड़ा जड़ी जालंधर पुलिस ने दो बड़े सटे बाजों को ग्रिफतार करने में सफलता हसल की है एंटी नार्कोटिक सेल पुलिस की टीम को गुप्त सूचना मिली थी कि दो भाई अतुल अरोडा और अजे अरोडा लोगों को अपने घर में ही सटा खिलाते हैं जिसके बाद पुलिस ने सूचना मिलते ही मुख्विर के बताए हुए ठिकाने पर चापे मरी की और मौके पर से ही दोनों सटे बाजों को ग्रिफतार कर लिया इस समंद में जानकरी देती हुए सेल के इंचार्ज हरजंदर सिंग ने बताया कि ये लोग वैसे तो विदेशों में ज़्यादा रहते हैं लेकिन कुछ दिन पहले ही यहां पर आए थी जैसे ही पुलिस को इनके बारे में सूचना मिली तो पुलिस ने चापे मारी कर 24,90,000 रुपयों की नकदी, चार मोबाइल फोन, दो लैपटाप, एक डॉलर के दो सो सिक्के भी बरामत किये हैं फिलहाल पुलिस ने दोनों रुपयों के खिलाफ मामला दर्च कर उन्हें माननी अदालत में पेश कर रिमांट पर लेने की तैयारी की जा रही है ताकि इनसे आगे की पूछताच की जा सकी जालंधर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट जिन्हों ही इंफर्मिशन केफ्टर कर दे हुए है अज यह दे तेज्डा कारवाई कर दे हैं तो सो दो नंबर एक फिया थाड़ा रहा मंडी दे बेच्चे रिजिस्टर की ती अंदे सेक्शन चार्सों भी ते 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 रहा हैं के अपनी एक्ट्स ते इदे जालंधर में डी सीपी हरविंदर सिंग द्वारा प्रेस कांफरेंस की इस दुरान डी सीपी हरविंदर सिंग ने बताया कि कुछ दिन पहले जालंधर के रामामंडी एरिया से एक मामला सामने आया था कि घर के बाहर सेयर कर रहे व्यक्ति को एक कार में आये कुछ व्यक्ति किडनैप करके ले गए जिसके बाद उसकी पतनी की कंप्लेट पर टीम ने इन्वेस्टिकेशन शुरू की और कारवाई करते हुए एक फाइनस कंपनी के लिए गुंडा गर्दी करने वाले साथ लोगों को गृफतार किया गया प्राप्त जानकारी के नुसारुक तारोपी ल जो लोग पैसे नहीं देते थे उनको किड्नैप करके बुरी तरह मार रहा जाता था फिलाल फाइनस कंपनी का मालिक फरार है और इस मामले में इन्वेस्टिकेशन जारी है पकड़े के रूपियों की पहचान आकाश दीब सिंग बलजीत सिंग मनप्रीट सिंग गुर्मीत क और अमृत पाल सिंग अर्शदीब सिंग और हर विंदर सिंग के रूप में हुई है चालंदर से पंकर शर्मा की रिपोर्ट अमरीक सिंग नादा ब्यक्ति जिन्हों के रिनाम कीता कि असी उनों भी जड़ा रिकवर किता गया ते जड़े दो ब्यक्ति यह ना दे नाल चिटे मोटर सेकल ते रैकी करते सी ते उननों भी नाली गरिफतार कर लिया गया एना तो जड़े यह कि एक देसी कटा 315 बोरता प्लस तिन लाइव काटेज ए जड़े है कि अमरीत बाल सिंग नादा जड़ा क्यों सी जिन्हों रेस्ट कीता हो दे तो रिकावर हुए एंड कार दी जड़ी डिकी है किसी हो दे बिचों आज जड़े तो आड़े सामने रखे हुए ने एक दातर है का एक स्वर्ड है करपा इस घ्रड हे गया ना दे पैनादा तो रिकावर कर, यह तो रहा कैस जड़े एक और ना दे बिचों जड़ेừa ना दी जड़ी जड़े ग्या एक तरफ जहां मुख्यमंत्री भगवंत सिंग मान की तरफ से पंजाब में उद्योगों को प्रफुलित करने के लिए उद्योगपतियों और व्यपारिक एसोसेशन से सुझाम मांगे जा रहे हैं तो वहीं दूसरी तरफ अपना आस्तित्व बचाने के लिए संहर्श कर रही टेक्स्टाइल प्रोसेसिंग एसोसेशन की और से कैपनेट मंत्री कुल्दीप सिंग धालीवाल के जरिये मुख्यमंत्री पंजाब को अपना दुख सुनाया गया और टेक्स्टाइल इंडरस्ट्री को फिर से उन्हें जीवित करने के लिए उद्योगपतियों का साथ देन और पंजाब में फिर से उद्योग वधन्दे स्थापित किये जाएंगे ताकि ज्यादा से ज्यादा नौजवानों को रोजगार मिल सके और पंजाबी नौजवानों का विदेशों की तरफ प्लायन रोका जा सके हमरे सर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट कि जड़िया उन बच्वराना तो नो मजहूत करना बहुत बटा करना जो जड़िया यहां इनने मुश्किलाँ दस्यां कोछ इंदर यह मुश्किलाँ मीज़ी देनाल ने सार्डे बहुत स्नमालयोंक मनेस्टर ने उन्हाना भी मीटिंग करागे फिर चिमनिस्टर ना भी मीटिंग करागे जिनी हिनने इडमार्स दस्टियां पाशारिये अभान में पहले दा अमद सहर देच टैक्स ट्राइल अंडस्टी नो भुचा हो दी जो भी करना पूंगा ओपक करना के असी मान जो कर कैप्टिन मिनिस्टर पंजाब शीज तालिवाल साथ नो पुलाया सी गए थे उन्हों नो ही रिक्वेस्ट किती है जो पंजाब दे मेच सेंट्र पूरिशन कंट्रोर बोलों जड़े नॉम्स ने उन्हों फ़ोर स्क्यूज क कारवनों जिते हैं असी होना दो दो ते गवर करना से इतना इंडस्ट्री जड़ी यह खतम हो जाएगी बाकी स्टेटां जो जड़े ने ज्यादा लिबरल ने तो उसनल इंडस्ट्री दा बहुत ज़्यादा नुकसान हो जा रहा इस करके से उन्हों बेंती किती है कि नवी जिते हैं डास्ट्री नो तो सी प्रमोड करने और पंजाब के आउन वास्ते हो थे पुणानी इंडस्ट्री नो भी बचा लो और दूसरा जड़ा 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 जड़ी अथार्टी बनाई या पंजाब दी दे वेचे रेट्स जड़े ने इनने कहा ही ने के जड़े आ इन्डस्ट्री नो बचान वास्ते हैं डिमान जोग कजूछ सिंग तालिवाल जी साथे कर्दे मिनिस्टर पंजाब नो रिक्वेस्ट किए या कि और ना दे माद्यम देनाल सी साइंस अंड टेक्नालोजी मिनिस्टर अबिनिस्टर श्री मी थे रदीनों थे मौकमंत्री पर पंजाब तक करें कि रिप्रिजेंटेशन पर जवाहिया और उन्हां रिक्वेस्ट किती कि साथी मीटिंग भी ना ना कराओ और जिदा उन्हान ने विश्वास भी दलाया और असी समय देया कि जड़ी नमी पंजाब दी सरकार है जो उन्हादे मांदे वेचे गल्हा किया क कैसी पंजाब दी इंडस्ट्री नो ग्रो करना है तो जरूर साथी गल्बास सुनके जड़े इन नॉम से पंजाब सरकार बदलन जा रही है उन्हों एठीक करेंगे और डिपार्टमेंट नुए इंस्ट्रेक्शन देंगे के एंट जी टी दे ब्राबर दे नॉम्स जड़े पंजाब में अपना कहर दिखा रही है जहां आधा पंजाब बाड में घिरा हुआ है वहीं संग्रूर के मुनक के इलाके में बहने वाली घगर नदी खत्री के निशान से सिर्फ एक फीट नीचे बह रही है घगर नदी में पिछले 24 घंटों में पानी का जलस्तर 17 फीट ब क्योंकि रात में कई फीट पानी और बढ़ने की संभावना है क्योंकि पहाडों में और चंडिगर पटियाला में लगातार बारिश हो रही है तथा वहां का पानी ही घगर नदी में आ रहा है प्रशासन की और से NDRF की टीम में दोसों से ज्यादा पुलिस के जवान ट्रैक प्रशासन की और से बार की स्थिती के साथ निपटने के लिए फुक्ता प्रबंद किये हुए हैं अगर हालात बिगडते हैं तो लोगों को सुरक्षित जगहें पर पहुचाने के लिए 10 जगहें निश्चित की गई हैं संगरूर से हलचल के लिए जस्वीर मान की रिपोर् जरातनों सानों ओबर फलो होन दाखात रहें तेवी दास पुट ताहां चड़के बान तो पार होन दाखात रहें अगरें काल किना सीदे आजिकना कल दा बहुत थोड़ा सीजिए ताम कड़ खड़ा पंदरां भी बुट जाई वाद कि होनी पानी दीजिए कल दाए बिल्क चलाई है पाट पाट के करन लगे हो यह से तरह सनुमीद है भी हो सागता है बच्चे दरेजे साड़ी पिछे भी कड़के आया है तो पता करिए कि लेंग नुक्तान कर सब्सक्राइब पंदरा पच्छी थी वोट पानी हो गई है तक कितना कि सरकार या परशाशन लगदा क कि हाँ आदेघ रये करने है घजे मियन गैलि मृण कि यह जि धूजेगर कि यह कॉजिब लगद टाइध हो पॉरेऊ आक लिए चोड़ा कर दटेना चंगी गल है सरकार है जेस ना करें ता ही विटकारे है पुछाशन थे फोई श्रॉत कारी पहुँछे थिए कोई अच्स कि पहुंचे आई कि कॉन को नाइट ले पहुंचे आपने लरे आड़ा डी सी पहुंचे आई दखो आज सवेर तु यह है सास हो गया थी कि जड़ा पिछे पाणी बहुत तेजी देना बद रहे है ते असी सवेरे नौ बजे तो सारे परशासन ने स्टीम साव अपना डी सी सा कि असी एनौ सारे कलस्टरां दे बच बंड के हर कलस्टर दे उत्ते हर पॉइंट दे उते आसी मलाजमां देया ड्योटियां लाज़ा सी ते सारे पेंडा दे विछ जा किता दी के सरकार थोड़े नाल खड़ी है ते सरकार बलों हर तरह दे पुखता परबंद ने जड़े बोन लोका के यह सोहलत दे लिए किते गयां, ज़ी किसे किसम दे इस तरह हाला तो भी बांजादे ना रहेंदा प्रभांध भी किता गयां, पिंडा दे विच आप जाके आएं ते आज जो जो सी तन बजे तक सारे प्रभांध किते सी, स्टाफ देन ड्योटी अनलाजा सी, परत्रादे प्रवांद जो इस संकट देले हो सक देया वो असी सारे गित्ते ने आमडी सर की राजा सांसी सब डिविजन जस्तरवाल 66 केवी के एक बिजली घर की छत खसता हालत में है जिसकारण बिजली करमचारियों के साथ-साथ इलाकावासियों को भी भारी मुश्किलों क सामना करना पड़ रहा है जिसकारण छत से पानी टपकता है और ब्रेक्रों पर गिरता है जिसकारण सारे बिजली पॉइंटों में पानी आ जाता है जिसकी वज़े से बिजली सप्लाई ठप हो जाती है और उससे ठीक करने में कम से कम 2-3 दिन का समय लग जाता है जिसकारण लाकावासियों और करमचारियों को भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ जाता है यहां तक कि छट गिरने का डर भी बना हुआ है जिसकारन करमचारियों ने पंजाब सरकार को 66 केवी वाले बिजली घर को नई छट देने की अपील की है अमरिसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट अजिने मतलब हाई वोर्ट आज दे बेचे काम करना कड़ा सब्का यह दे वालते आं देता जावे तेनु शातनु चेह कीता जावे पाइंपाई शेशे देन लाइड दी अमधी साड़ी अजिए बार ले प्रावल्म है नेरीमी करके जड़ियां उनियां उनियां चलो कोई पोल्ड पर आजाओ तो नॉर्मल कला ना बाकी आए बिल्डंग दे प्रावल्म हाई यह दे ता डे सारे ने सम नहीं है देखी रहे जे बागी चैनल दुरू अहीं बड़ा इत्रवादियां जड़ा दूहीं यह थे आए जे साड़ी जड़ी जानकरी उचेदगार यह नों पजाओ गया सरकार तक पजाओ गया बिल्डंग बहु खसता वा ते पानी तुह देखी रहे जे किस तरा टेप टेप कर जालंधर की कपूर कालोनी के रहने वाले अभिशेक गौतम ने पूरे गौतम परिवार का सर समान से उचा कर दिया है उसने ऐसी ऐसी उपलब्दियां हासिल की है जो कि इस उम्र के बच्चे के लिए हासिल करना शायद नामुम्किन है 12 से 17 वर्ष के बच्चे की उम्र जो कि अपने साथियों के साथ खेलने कूदनी या फिर दोस्तों के साथ घूमने की होती है लेकिन अभिशेक गौतम ने इस उम्र में नेशनल से लेकर इंटरनेशनल तक बड़ी बड़ी कंपनियों के ना सिर्फ सेर्टिफिकेट हासिल किये हैं बलकि पहला और दूसरा रैंक लेकर परिवार का सम्मान बढ़ाया है नील गौतम के वेटे अभिशेक गौतम ने 17 वर्ष की आयू तक बहुत सी उपलब्धियां हासिल कर ली हैं जिस तरह आज कल नशे का सेवन बढ़ता जा रहा है बच्चे अपनी राज से भटक रहे हैं और उन्हें पल भी नहीं लगता गलत कारियों में पढ़ने का इसलिए वे यहीं चाहते हैं कि सब बच्चे अभिशेक की तरह अपने समय का सदुपयोग करते हुए अपने माता पिता और शहर का नाम राशन करें अभिशेक एपीजे स्कूल का छात्र है और उसने स्कूल की तरफ से USA में नासा में बहुत से इंटरनेशनल वर्क्शोप जिसमें एपल, टेसला, माइक्रोसॉफ्ट जैसे इंस्टिट्यूट शामल है जब कोविट का दोर चला और स्कूल बंद होने पर ऑनलाइन स्टडी कर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्ज डिफेंस मिनिस्ट्री, डिस्कवरी, गूगल, टेक्स्टाइल मिनिस्ट्री, डब्ली पता नील गौतम, माताःचनी को हम पवन गौतम, कांता गौतम, राहूल गौतम, रियान गौतम, रोमानी गौतम, डल्त शमाइरा गौतम, और राजंदर शर्माद्वारा, अभिषेक का मू soothing कर आगा क्या उन्हें का खया, इस पीन जावे आपने बेटे पर बहुत गर्भ आपना पार्टिस्पेशन की ता एक उठोवी ए बहुत बड़ी आचीवमेंट्स लेके आया इन्हें इस तो लावा बहुत सारी इन्सीचूशन देना जुड़के जो की इंटरनेशनल लेवल नियां इस चीवमेंट्स ने उत्थे जुड़के इन्हें बहुत बड़ी कि इदे केड़े केड़े ऊचीवमेंट्स हासल कीते हैं इन्हें मिनिस्टरी ऑफ हो फेस तो ही सर्टिफेकेट हासल कीता है डिफैंसमेंस्टरी ना भी कीता है डिस्कवरी और गोगल जो की बहुत इंटरनेशनल लेवल पड़ी आज उच्छ संसामा ने उतों ही ने इसदाम किते हैं ते उथ होट हमें आई यू इंटरनेशनल इंस्टिशूशन ना एध विच भी इने पार्टिस्पेशन कीता है ब्रेटिश कॉंसिल जेडी की इन्टरनेशन डेवल दिया उथ हुथ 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 है इने है पार्टिस्पेशन एपल फोन वाली कॉंपनी हो थे ते मैंनों बहुत ही मान है कि हमेशा हर चीज वेच हर एक्टिविटी वेच स्कूल हो वेजा कर हमेशा इनने हमेशा अवल ही आया है ना ही जाधा कार टीवी बगारा या हो गया बच्याना इन्वालमेंट इती बहुत काट है सिर्फ इननों एकि मैं जिंदगीच कुछ करना है शुरू तो लेके आज तक इनने अपने आपनों हो रहां चीज तो बचा के सिर्फ एधी मेन प्रियरटी यही रही है कि अपनी स्ट स्टेडी ना लेटेड जो भी अक्टिविटीज है यह सोशल मीडिया ते यह नहीं कि सिर्फ तुसी फेस्बुक ते अगाउंट बना ले वाट्सअप यूज कर लिया जिकरता नों ही फिसलिटी है ते तुसी ओधे नहीं तो नहीं जो चीजा नेट ते आ रही है नहीं जड कर देरो सानु सबनों एदे बौद प्राउड है वी आला प्राउड अफिय। को लो ऑपर्चुनिटी आई सी के वो लाके चलने सी यूएस से वर्क्शॉप्स ली अपल दी टेसला एच्पी माइक्रोसॉफ्ट ते होर काफी सी लिया तुरिंग ताइम ओना ने चूज करने सी बच्चे जेड़े की स्कोलास्टिकली वेल परफॉर्मेंगा ते ओना नो अबना शुरू कीता कि मैं किस तरह अपना टाइम यूज कर सागता तो तो मैं देखिया कि काफी सारे कोर्सेज ने या सर्टिफिकेट्स ने जड़े तुसे चीफ कर सागते हो करे बैठे बैठे जिदेना कि मतलता अपनी अबिलिटी तुसे इंक्रीज कर सागते हो मैं देखिया कि काफी सारे अवेलियबल है गया ते मैं लैने शुरू कर देखिया कि अग्यो की है अपना लाइव जा अग्यो मैं आटिफिशिल इंटेलिजेंस्ट पर जीव करना चांदा के लिए मेरा नाम नील को अथम है ते मेरा बेटा भी शेक को अथम है ए बच्पन दो एपीजे स्कूल देविच पड़े है ते उना ने जो दो ब्रिलियंट स्टुडेंट्स नो नासा ले जान दे लिए लांच कीता थी प्रोग्राम ते उदे विचेजी सेलेक्शन होई ते नासा जाके आया होते हैंने एपल, माइप्रोसॉफ्ट वगरादे जड़े वाक्शाप सी अटेंड कीते हैं उस दिन तो मतलब रही एक पॉजिटिव सोच चल दी रही है ते अगे भी इने मेनत करके ते ऑनलाइन भी लॉगडाउन दे दुरान ओनलाइन सेटिफिकेशन सासिल की जालंदर के समिधान चौक में ट्रैफिक पुलिस की और से लोगों को हेलमेट बंटे गे इस मौके पर एडी सीपी सुखविंदर सिंग ने लोगों को हेलमेट के फाइदों के साथ-साथ ट्रैफिक नियमों के बारे में भी अवगत करवाया उन्होंने कहा कि लोगों को अधिक से अधिक ट्रैफिक नियमों का पालन करना चाहिए उन्होंने कहा कि जो बच्चो या नौजवन वाहन चलाते हैं उन्हें लाइसंस बना कर ही वाहन चलाना चाहिए उन्होंने कहा कि स्कूलों में भी बच्चों को ट्रैफिक नियमों के प्रती जागरुक करने के प्रती कैंप लगाई जाते हैं उन्होंने प्रतेक मातापिता से अपील भी की कि वे अपने बच्चों को कम रुम्र में गेर वाला वाहन ना चलाने दी पुलिस की और से लोगों को हेलमेट बांद कर जो सराहनिय कदम उठाया गया है लेकिन लोगों की और से हेलमेट लेकर थोड़ी दिव दूर आगे जाकर वहीं हेलमेट अपनी गाड़ियों के डिक्की में रखते हुए वे नजर आए जालंदर से पंकच शर्मा की रिपोर्ट कोई हेलमेट नहीं ले सकते ताखे लोकान नूं बनी टाघा सके वह अपनी जडिख्यावास्ते हां है रोमेट किनना जरूरी है पहनणा वह हेलमेट दे कर सौन दस्धा जा रहा है जा गया हमेचा पालन के रखो ताखे अप्ट अफटर परवार्दी शर्ख्या नंब钱 जरीदे नाल बहुत सारे जड़ियां हो जानी निक्सान भी हुंदे है और आज जेना नू समझाया गया और हैलमट दिते जा रहे है तांके यह लोग जड़ा वाद तो वाद हैलमट पहन सब्सक्राइब होश्यारपुर के डिप्ती कमिशनर कोमल मितल की और से हुश्यारपुर जले में प्रभावित बाड समंधी ताजा स्थिती के बारे में लोगों को जान करी दी गई और डिप्ती कमिशनर की और से लोगों को अपील ताकि किसी भी प्रकार का कोई नुकसान ना हो सके हुशारपुर से हलचल के लिए अंकुष गोयल की रिप्योट सब तो पहला ता असी जिनने वी लो लाइंग एरियां है वावे ऊचो हो गई खड़ा हो गया उनों तो दूर रही हो सकता है आनवले टाइम दे विच्छो कोई पानी छड़िया जावे तो जेकर वी कोई वी चो दे आसपास रहन दा है जो उत्ते कुम्दा है उत्ते खेड़ दुखसान होया है क्योंकि उत्ते पानी बहुत जादा पर गया है असी अवोइड कर ये जिकर अपना ट्रेवल इना एरिया दे विच अवोइड कर सकते हैं तो नहीं तो उत्ते ट्रेविक सानों डाइबोर्ट करना पाएगा पर क्यूंकि पर असी बारिश दे मौसम दे वि सारी टीमों थे मौझूद ने ते जित तरह दे विए रिलीफ वोग से लोड होएगी वो प्रुवाइड केती जावेगी इच्छाधारी मंदिर अड़ा राइपुर बलना पठानकोट रोड में बाबा बर्फानी के दर्शनों को जाने वले भक्तों की सेवा एवं विश्राम हितुश्री अमरनाथ यात्रा भंडारे के पंदरवे दिन भी लंगर जारी रहा इसके बाद यात्रा में जाने वले शिव भक्तों ने पिछले कई दिनों से चल रहे अनेक प्रकार के लंगर को प्रसाथ के रूप में ग्रहन किया पंदरवे दिन के भंडारे की शुरुवात मा बंगला मुखी धाम गुलमोहर सिटी नजदीक लंबा पिंचोंक के संचालक एवं संस्थापक नवजीत भार्दवाच के करकमलों से हुई लंगर के आयोच को रजंदर शर्मा भगवान दास नरेश शर्मा काली ने बताया कि भंडारे में आने वाले शिव भक्तों को रोजाना सुबह दोपहर और रात्री को नेक प्रकार के विंजन प्रसाथ के रूप में वित्रित किये जा रहे हैं मेहुनों ने बताया कि शिव भक्तों के विश्राम तथा रहने के लिए हर प्रकार की सुविधा उपलब्द करवाई जा रही है इस मौके पर राजंदर शर्मा भगवान दास अजे मिलोतरा नरेश शर्मा अशुनी शर्मा धूबवाले अशोक शर्मा विजे महाजन रमेश प्रभाकर सहित बड़ी संख्या में शेव भक्त शामिल रहे जालंदर से हलचल के लिए कैमरामें सुरेंदर बाबा की रिपोर्ट पुत्रवी ने साथे ज्वाई भी लाग देने नमजीद जी आज पोडेशन करदा अशीरवाद लेन पंडारेवे चाहे ने जेडे की मा भगला मुखी दे पकतने थार वीरवार नूँ खोर भी जदों ही कूँ भगला मुखी देना होदा है वोदों बड़ी शर्दा देना रॉटरी क्लब अम्रिसल सेंट्रल के सदस्यों और अधिकारियों की और से हर वर्ष की तरह इस वर्ष मी नवन योकत ध्यक्ष रोटेरियन रवी हंडा के साथ बिचली पहलवान मंद्री में माथा टेक आशिरवात प्रप्त किया इस अफसर पर रवी हंडा ने कहा कि इस न अपने सबी सदस्यों के साथ कंदे से कंधा मिलाकर इस वर्ष मी अच्छे तरीके से समाज की सेवा करेंगी अम्रिसल से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट मैं रभी कुमारांडडा रुटेरियां रभी कुमारांडडा कोई जुलत्सों और में अच्छे तरीकेद नाल समाज सेवा करांगी राट्री डा मतलब है वार्ट असजो सकेगा अच्छो अच्छे प्रजेकट्प क्या वांगे और दीन दुख्यां दी जो सड़कों हो सके कासी मदद करांगे इस सारे नी पला कर नमस्ते शामिल होगा जी रॉटरी क्लब दा परदान नहीं चुने गई है और अब अन्त में हलचल की कतिविदियों पर एक नजर फिर से अम्रिस्तर के जंड्याला गुरू के अधीनाती गहरी मंडी के नजदीक खेतों में मिली लाश सिर्वा मुपर मिले चोटो के निशान अम्रिस्तर के थाना मकबूल पुरा और C.I.A. स्टाफ की पुलिस ने 9 गैंक्स्टर्स को किया काबू पिस्तॉले गोलियां एक जैमर किया बरामत इसके साथ ही अब तक की गतिविधियां समावत होती हैं और ताजा चौनकरी के लिए देखते रहे हल चल